नमस्कार दोस्तों, Vaidik panchagavya youtube channel पर मैं Archana आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज है मकर संक्रांति और आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तिलगुळ खा आणि गोड गोड बोला। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मकर संक्रांति के आध्यात्मिक और हेल्थ रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत में बहुत सारे त्यौहार भौगोलिक बदलाव के तहत मनाए जाते हैं। यूनिवर्स में हो रहे बदलाव जैसे चांद, सूरज या फिर तारों की बदलती हुई स्थिति को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं और इन्हीं में से एक त्यौहार है मकर संक्रांति। पौष महीने में सूर्य जब धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करता है तब उसे कहा जाता है मकर संक्रांति। आज से सूर्य का उत्तरायण शुरू होता है, जिसका मतलब होता है ठंड के मौसम की समाप्ति और गर्मी के मौसम की शुरुआत। इसका मतलब है दिन बड़े होने लगते हैं और रातें छोटी होने लगती हैं। दोस्तों, संक्रांति के दिन तिल और गुड़ से बने हुए लड्डुओं का विशेष महत्व होता है। इस दिन लोग तिल और गुड़ से बने हुए लड्डू बांटते हैं as a symbol of love of their near and dear ones. पर इसके कई Health Benefits भी हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा, इस दिन सूर्य की उपासना होती है और सूर्य रिप्रेजेंट करता है हमारे बोन्स को। तो इस दिन हमारे बोन्स को ताकत देने के लिए तिल का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि तिल में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है और इसके साथ में इस्तेमाल किया जाने वाला गुड़ वो भी हमारे शरीर को गर्मी प्रदान करता है तथा हमारे लंग्स को भी प्योरीफाई करता है, जिसका मतलब है बदलते मौसम के साथ हम हमारे शरीर की सफाई करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से त्योहारों पर हम हमारे घरों की सफाई करते हैं। पर आजकल तिलगुल के नाम पर जो शक्कर बांटी जाती है वो भी आर्टिफिशियल फ्लेवर्स और कलर्स को मिलाकर वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है दोस्तों। तो इसीलिए इस संक्रांति पर आप भी सिर्फ तिल और गुड़ से बने हुए लड्डुओं का ही सेवन कीजिए। दोस्तों, वैसे तो शास्त्रों में काले रंग को बहुत अशुभ माना गया है, पर महाराष्ट्र में इस दिन शरीर को गर्मी प्रदान करने के लिए विशेष रूप से काले कपड़ों को परिधान किया जाता है। दोस्तों, पुराने ज़माने में लोग मानते थे कि सुबह सुबह धूप में पतंग उड़ाने से उन्हें बहुत अच्छी एनर्जी मिलती है और ये बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि सूरज की किरणों में भरपूर मात्रा में विटामिन डी होता है जो हमारे बोन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। और क्योंकि आज से उत्तरायण की शुरुआत होती है तो आज का दिन पतंग उड़ाने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। और ये सिर्फ हमारे स्किन और बॉडी के लिए ही हेल्दी नहीं है, बल्कि ठंड की वजह से हमारे शरीर में बढ़ने वाले जो बैक्टीरिया है उन्हें ख़त्म करने के लिए भी ये बहुत उपयोगी होता है। तो आप बस इतना समझ लीजिए कि इस दिन पतंग उड़ाना आनंद से भरा हुआ एक तरीका है बदलते ऋतु में हमारी अच्छी हेल्थ के लिए सनबात करने का। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार इस दिन दान करने का भी बहुत महत्व होता है, इसीलिए इस दिन औरतें दूसरी और दूसरी सुहागन औरतों को कपास, तेल, नमक या फिर आटा इन जैसी चीज़ों का दान करती है। कहा जाता है कि इस दिन जितना दान किया जाए उससे दुगना आपको लाभ होता है।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मकर संक्रांति सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं बल्कि भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से मनाई जाती है। जैसे महाराष्ट्र, एमपी, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में इसे मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। कश्मीर, हरियाणा, हिमाचल में इसे शिशिर संक्रांत कहा जाता है। पंजाब में इसे लोहड़ी कहा जाता है। गुजरात में उत्तरायण, तमिलनाडु में पोंगल, यूपी और बिहार में इसे खिचड़ी के नाम से जाना जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, बल्कि भारत के अलावा अलग अलग देशों में भी इसे मनाया जाता है अलग अलग नामों से। जैसे नेपाल में इसे मार्ग संक्रांति कहा जाता है, थाईलैंड में संक्रांत, कंबोडिया में मोहर संक्रांत और श्रीलंका में इसे पोंगल के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, आप भी मकर संक्रांति के इस त्यौहार का आनंद लें और खुशियाँ बांटें। Happy Makar Sankranti to all of you. और अंत में आज का हमारा ये video आपको कैसा लगा यह हमारे साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले video में ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।